नमस्कार एंड गुड इवनिंग। आप सभी का स्वागत करते हैं Jus Hindi में। मैं हूं आपके साथ गीत और वक्त हो गया है straighttalk का। modi सरकार 2.0 का तीसरा मानसून सत्र, पहले के दो मानसून सत्र यानी कि 2019 और 2020, इन सबसे काफी ज्यादा अलग हो रहा है। सो straighttalk में आज बात एक बार फिर से चल रहे मानसून सेशन की होगी। हम जिस अलग मानसून सत्र की बात कर रहे हैं, हम देखते हैं कि प्रचंड बहुमत के साथ जब दोबारा से उन्होंने सत्ता में कमबैक किया था, तो कमबैक करने के बाद पीएम नरेंद्र modi अपनी सियासत में टॉप पर थे, क्योंकि उन्होंने हिंदुत्व के एजेंडे के जो कुछ मुख्य मुद्दे हैं उन पर और कुछ ऐसे विवादास्पद जो सुधार थे उनके साथ राम के उग्र विरोध पर काफी ज्यादा कठोर रुख अपनाया था। तो ये उस वक्त सिर्फ एक हम कोइंसिडेंस कह सकते हैं, एक संयोग कह सकते हैं, लेकिन ये बड़ा दिलचस्प भी है कि उन्होंने लगातार उन दो मानसून सत्रों का इस्तेमाल पूरी ताकत के साथ किया, उनका इस्तेमाल ताकत दिखाने के लिए किया, जिसके परिणाम स्वरूप हमने क्या देखा कि आर्टिकल 370 हो, उन, उसको रद्द किया गया। लद्दाख को अलग करने के बाद जम्मू और कश्मीर को एक केंद्र शासित प्रदेश में बदल दिया गया। फिर तीन तलाक पर हम देखते हैं कि उस पर भी बैन लगा दिया गया और विवादित अभी जो कृषि कानून है और जो श्रम कानून है उनको बिना बहस के पारित करवा दिया गया। सो उस वक्त एक ताकत का जो परिचय है वो दिया गया था। हम उन दो मानसून सेशंस की बात करें 2019 और 20 की। सो, ये जो सिचुएशन थी उस वक्त, ये जो modi सरकार 2.0 के कमबैक के बाद के मानसून सेशन थे, तो इन सब आ, कुछ कंट्रोवर्शियल बिल्स उनको पास किया गया और कुछ अधर में जो लटके हुए थे उनको पास किया गया। सो इन सबसे हम देखते हैं कि उस वक्त विपक्ष काफी ज्यादा हक्का बक्का था, काफी ज्यादा हैरान था। सो हालात बदले और आज हम देखते हैं कि इस साल हालात तो पूरे ही बदल चुके हैं। सो हम ये कह सकते हैं कि ये modi सरकार ही है जो पहले दिन से ही उग्र विपक्ष के साथ मानसूनी तूफान में एक कहें तो उसमें फंसकर रह गई है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है कि पीएम नरेंद्र modi अपने नए नवेले मंत्रियों का परिचय तक नहीं करवा पाए पहले दिन। फिर हम देखते हैं कि एक्सपीरियंस्ड पीएम modi के लिए एक अनोखा और अप्रिय दोनों ये जो सिचुएशन है वो रही होगी, क्योंकि उन्होंने देखिए हमेशा संसद में अपना दबदबा जो है वो कायम रखा हुआ। उनके जो हालांकि बड़े मंत्री रहे हैं, उनके साथ जो सांसद रहे हैं, उनके कैबिनेट में शामिल जो अभी कुछ उनमें से नहीं भी हैं, सो उन्होंने भी संसद में हमेशा ही अपना जो दबदबा है वो कायम रखा है। और हम देखते हैं कि पिछले मानसून सेशंस में भी अच्छे अच्छे चुटकुलों से विपक्ष का एक तरीके से मुंह बंद कर कर रख दिया था, लेकिन इस बार हम देखते हैं कि मानसून सेशन की जो तस्वीर है वो पूरी तरीके से बदल गई है और इस बार वैसा हमें कुछ नजर ही नहीं आ रहा।
क्या कहें कि इस बार सरकार बैकफुट पर है? कुछ बड़े मसलों पर हम देखते हैं कि ना पूरा इनकार है तो ना ही कोई मानसून सेशन में उनका जवाबदार है। सो ऐसे में सरकार जो भी मसले उनके सामने पड़े हुए हैं, जिस पर रोज हम विरोध देख रहे हैं, पिछले एक हफ्ते से देख रहे हैं, और एक बार फिर से जब हफ्ता शुरू हुआ है तो फिर से हंगामा वही हो रहा है। सो उन सवालों पर जब कोई जवाबदार नहीं होगा, साफ आपका इनकार होता रहेगा, तो ऐसे कैसे चलेगा सरकार? सो यही आम जो सवाल है, यही जो एक खास सवाल है जो विपक्ष भी जो है सरकार से पूछती हुई नजर आती है। सो आज का STRAIGHT TALK इसी पर होगा, तो आइए करते हैं शुरुआत। ना पूरा इनकार, ना ही कोई जवाबदार, ऐसा कैसे चलेगा सरकार? बहुत ऐसे विभिन्न मसले हैं जो मानसून सेशन के फर्स्ट डे फर्स्ट शो से ही काफी हंगामेदार हैं और दूसरा हफ्ता फिर हंगामेदार रहा है। और हम देखते हैं कि विपक्ष तो कभी ट्रैक्टर रैलियां कर रहा है, कभी कुछ कर रहा है, लेकिन संसद की जो कार्रवाई है वो शांतिपूर्ण तरीके से जो है वो हो नहीं रही है। सो, uh, बहुत से ऐसे बिल हैं जो अभी कुछ आ, कहें तो अधर में लटके हुए हैं। आ, तो ऐसे में सरकार के लिए मुश्किल है कि जब ऑलरेडी कम अवधि का ये मानसून सेशन है तो ऐसे कम समय में वो बिलों को कैसे पास करवाएंगे। सो अब देखते हैं कि एक जो मीटिंग है वो रखी गई है, अब वो मंगलवार को मीटिंग होनी है और उसके बाद उस रणनी उस मीटिंग में दरअसल ये रणनीति बनाई जानी है कि विपक्ष जो हंगामा कर रहा है उस सिचुएशन को देखते हुए भी जो तमाम पड़े पेंडिंग बिल हैं उन विधेयकों को सरकार ने पास कैसे करवाना है, तो रणनीति उस पर की जा बनाई जाएगी और जो हमलों का जो जवाब है वो भी किस तरीके से दिया जाना है उसकी एक स्ट्रैटेजी बनाने की बात कही जा रही। तो उसके फलस्वरूप ये जो मीटिंग है वो अब फिलहाल मंगलवार को तय की गई है। सो देखना होगा कि मंगलवार की स्थिति के बाद हम देखते हैं कि सेशन जो संसद है वो क्या शांतिपूर्ण तरीके से चल पाएगा, और यदि नहीं भी चलता है तो भी हंगामे को देखते हुए सरकार जो है इन पेंडिंग पड़े विधेयकों को किस तरीके से पास करवाएगी। चलिए आज हम जिन सवालों पर STRAIGHT TALK कर रहे हैं उन सवालों पर भी नजर डाल लेते हैं। सो व्यूअर जो इस वक्त हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, कृपया इन सवालों पर नजर दौड़ाइएगा और फिर कॉल कर कर अपनी राय हमारे साथ साझा कीजिएगा। सो, इन सवालों पर आप कॉल कर सकते हैं, अपनी राय दे सकते हैं। इनफैक्ट आप मानसून सेशन, क्योंकि अब देखिए एक हफ्ता गुजर चुका है, दूसरा हफ्ता शुरू हो चुका है। सो, अभी तक जिस तरीके से मानसून सेशन चल रहा है, जो स्थितियां हैं, सरकार का रुख कैसा है, विपक्ष का रुख कैसा आपको लगता है, उन सब पर आप अपनी बात रख सकते हैं। सो, सवाल ये कि क्या संसद के मानसून सत्र में कमजोर स्थिति में है इस वक्त सरकार? ऑक्सीजन की कमी की बात हो, वैक्सीनेशन की बात हो या फिर पेगासस मामला, सो इन तीनों पर देश को सरकार से अब तक क्या मिला?
हाल ही के उठाए गए मसलों पर सरकार का जवाब आपको कैसा लगता है? संसद का मानसून सत्र क्या हंगामे ही डूब जाएगा? सवाल ये भी कि 30 बिल हैं और 30 बिल बनाम कोरोना त्रासदी, इन सबके गुस्से से modi सरकार किस तरीके से निपटेगी? मानसून सेशन में मुद्दों की तो जैसे बाढ़ ही है और इस बार विपक्ष के जो हाथ है वो बिल्कुल खाली नहीं है। सो मानसून सत्र में एक तरफ मुद्दों की बाढ़, लेकिन सरकार अब तक कितनी तैयार दिखती है? सरकार एक हफ्ता बीत चुका है, सो वैसे में क्या लगता है सरकार क्या तैयारी कर कर आई थी? सवाल ये भी कि संसद में विपक्ष की आज जो भूमिका है उस पर आपके क्या विचार है? देखिए, हमने प्रोग्राम की शुरुआत में सीधे तौर पर कंपेयर किया है 2019 और 2020 की स्थिति को 2021 की स्थिति के साथ। तो आज हम एक ह्यूज डिफरेंस दोनों सिचुएशन में देख रहे हैं कि कितना जमीन आसमान का जो अंतर है हमें साफ नजर आता है। सो, आ, साफ तौर पर ऐसा माना जा रहा है कि ये जो तमाम मुद्दे इस वक्त उठाए गए हैं, हालाँकि अगर हम पेगासस स्नूपिंग मामला देखते हैं, फोन टैपिंग का मामला, सो ये तो डे वन से ही काफी ज्यादा डनाल मोड पर देखिए आकर विपक्ष जो है वो सरकार के सामने अपनी बात रख रही है। और इस बार तो हम देखते हैं कि हालाँकि नई बात तो बिल्कुल नहीं थी, संसद में जो संसद की मर्यादा को भंग करना और उसकी गरिमा को तार तार कर कर रख देना, कभी पर्चे हाथों में लेकर उनको फाड़ कर उन्हें हवा में उड़ा देना। सो हम देखते हैं कि ये जो सिचुएशन है हमने इस मानसून सेशन में देखी है। सो, हम जो स्थिति है वो इस बार काफी अलग देख रहे हैं। सो क्या हम कहें कि सरकार इस वक्त बैकफुट पर है या फिर तैयारियाँ थी नहीं आ, कि विपक्ष के हमलों का किस तरीके से जवाब देना है? सो, संसद में तो यूजुअली ये चीजें होती ही हैं, आ, लेकिन आ, हम यहाँ पर एक सिचुएशन की बात कर रहे हैं कि आ, ये वही सरकार है जो हर मसलों पर अपनी जो बात है वो काफी दमखम से रखा करती थी। तो ऐसे में इस बार हम देखते हैं कि ऑलरेडी हम जानते थे कि विपक्ष के हाथ तो खाली है नहीं और तमाम मुद्दे उनके पास है जिस पर वो सरकार को घेरने की कोशिश करेगी। सो कोशिश ये उनकी जो है वो काफी हद तक सफल भी हो रही है। सो, हम दोनों के रुख पर जो है वो बात आज करना चाहेंगे और चाहेंगे कि हमारे व्यूअर्स जो इस वक्त हमें देख रहे हैं, सुन रहे हैं, वो भी अपनी बात हमारे साथ जरूर साझा कीजिएगा, क्योंकि हमने देखा है कि मानसून सेशन जब से शुरू हुआ है और जब से ऐसे मसलों पर हमने बात उठाई है तो कुछ जो व्यूअर्स है इस वक्त हमारे साथ कम ही जुड़े और उन्होंने अपनी बात कम ही रखी। सो वी वांट कि आप मानसून सेशन पर अपनी बात जरूर रखिएगा, क्योंकि देखिए ये एक ऐसा विषय है जो लगातार चर्चाओं का विषय भी बना हुआ है। और दूसरी बात ये है कि अब तमाम जो मसले हैं वो इसी में ही अब ऐड ऑन हो जाते हैं। सो फिलहाल अभी जिन अलग-अलग मसलों पर हमने पिछले हफ्ते भी बात की, हम ओवरऑल उन सबको फिर से एक बार फिर से रिवाइव कर रहे हैं और उस पूरे मानसून सेशन की जो है वो बात कर रहे हैं। सो विपक्ष का रुख और यहाँ पर सत्ता पक्ष का रुख, इन दोनों के रुख की जब हम बात करते हैं उस पर आपका क्या सोचना विचारना है? So do call us and share your opinion with us.
आगे बढ़ते हैं। संसद के मानसून सत्र की जब हम बात करते हैं तो देखिए फ़र्स्ट डे फ़र्स्ट शो तो काफ़ी हंगामेदार रहा और हमने देखा कि उस वक्त बाहर बादल बरस रहे थे और संसद के भीतर भी कुछ ऐसे ही आरोपों की बारिश जो है वो होती रही। दूसरा हफ़्ता शुरू हो चुका है और फिर वही सिचुएशन। ये हंगामा इतना ज़बरदस्त हो चुका है कि आ, हमने देखा कि फ़र्स्ट डे तो पीएम नरेंद्र मोदी भी अपनी बात तक नहीं रख पाए। उस वक्त हमने देखा कि पीएम मोदी ने जैसे ही अपनी कैबिनेट के नए मंत्रियों का इंट्रोडक्शन कराना शुरू किया था तो विपक्ष का हो हल्ला शुरू हो गया और इस हो हल्ले से नाराज़ पीएम मोदी ने विपक्ष पर एससी एसटी और ओबीसी विरोध करने का, ओबीसी विरोधी होने का जो है आरोप लगा डाला था। और अब संसद के मानसून सत्र का दूसरा हफ़्ता वो भी शुरू हो चुका है। अम, लगता है कि शोर शराबे की वजह से संसद को जल्द ही अब स्थगित करने की जो बात है वो कही गई थी और कुछ वैसा ही आज हमने देखा। संसद में विपक्ष के लगातार हो हल्ले इन हो रहे हमलों के बीच अब बीजेपी ने मंगलवार को संसदीय दल की बैठक बुलाई है और इस मीटिंग के बारे में आपको बता दें कि इस मीटिंग में विपक्ष के हमलों से ही बचने और सदन की कार्रवाई को बहुत ही ज़्यादा अच्छे से चलाने की रणनीति पर चर्चा की उम्मीद जताई जा रही है। और पीएम नरेंद्र मोदी ने भी देखिए संसद में विपक्षी दलों द्वारा हंगामा करने और कार्रवाई में बाधा पहुँचाने पर पिछले हफ़्ते जो चिंता ऑलरेडी जताई थी। अब आज जो हुआ है उस पर बीजेपी के जो कुछ सांसद हैं उनके कुछ रिएक्शन सामने आए हैं। आइए वो रिएक्शंस आपके सामने रखते हैं, क्या क्या कहना रहा उनका।
ये discussion नहीं चाहते, डिस्ट्रप्शन चाहते हैं। कौन रिप्लाई करेगा, किस समय रिप्लाई करेगा, अगर ये जो है वो स्पीकर साहब और चेयरमैन साहब पर और सरकार पर नहीं छोड़ा जाएगा तो इससे एक बात बहुत साफ हो जाती है कि ये जो है वो पूरे के पूरे मुद्दे पर discussion से भाग रहे हैं और डिस्ट्रप्शन के साथ खड़े हुए हैं।
कांग्रेस में भी बड़ी संख्या में लोग हैं जो चाहते हैं कि संसद चले, लेकिन rahulgandhi का ऊपर से दबाव है कि लोकसभा और राज्यसभा नहीं चलनी चाहिए। जब पीएम ने कह दिया कि हम हर मुद्दे पर बहस के लिए, बातचीत के लिए तैयार हैं, तो देखिए ये जो राज्यसभा हो या लोकसभा हो, ये बहस करने की जगह है, हर आदमी अपनी बात कहे, लेकिन ये जानबूझकर ये नहीं चाहते हैं कि कोई बिल पारित हो, ये सरकार कोई काम कर पाए, इसलिए कि योजनाबद्ध तरीके से ये सदन को बाधित कर रहा है।
स्वामीनाथन आयोग की रिपोर्ट पर आठ साल तक तो बैठे रहे वो, पंचवर्षीय योजना तक में कभी किसानों को उन्होंने प्रमुखता नहीं दी। ये जो घड़ियाली आँसू, आँसू जो बहाए जा रहे हैं, ये जमीन नीचे से खिसक गई है, उनके लिए कोई जमीन नहीं बची तो सड़क पर ट्रैक्टर चला रहे हैं वो, अमेठी से उनको बाहर कर दिया गया है। ये जो सारी बातें हैं, ये जो समर्थन है, इसके पीछे केवल कुछ राजनीतिक लाभ प्राप्त हो जाए ये है, अन्यथा ना तो किसानों का हित उनके ध्यान में है और न ही कोई संसद की मर्यादा उनके ध्यान में है।
सो अभी तक जितने भी देखिए इश्यूज उठाए गए हैं विपक्ष की ओर से और जो भी उनका रुख रहा है उस पर बीजेपी का रिएक्शन तो आपने देख लिया, लेकिन हम चाहेंगे कि ओवरऑल आप दोनों के रुखों पर बात जरूर रखें, क्योंकि देखिए एक हफ्ता बीत चुका और दूसरा हफ्ता मानसून सेशन का शुरू हो चुका और एक बार फिर से हो हल्ले के साथ ही इसकी शुरुआत हुई है और आगे भी कुछ यही उम्मीद जताई जा रही है। So do call us and share your opinion on ना पूरा इनकार ना कोई जवाबदार, ऐसा कैसे चलेगा सरकार। फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पे रुक रहे हैं, चल लौटेंगे STRAIGHT TALK में। Welcome back after the break. आप देख रहे हैं STRAIGHT TALK। ना पूरा इनकार ना ही कोई जवाबदार, ऐसा कैसे चलेगा सरकार। आज जो सिचुएशन है हमने उसको 2019 और 2020 के मानसून सेशन के साथ जो है जोड़कर देखा और आपके सामने वो सिचुएशन रखी। हालाँकि आप भी वो भली भांति जानते ही हैं कि जब ट्रिपल तलाक का भी इशू काफ़ी था और उसे निरस्त करना था और उसके बाद हम 370 के एब्रोगेशन की बात करते हैं। सो इन सब पर सरकार ने जिस तरीके से मुखर मुखरता के साथ अपना जो जवाब रखा था वो आज भी हमें अच्छे से याद है। सो हम देखते हैं कि उस वक्त विपक्ष काफ़ी बैकफुट था, लेकिन आज वो जो सिचुएशन है हमें सरकार की नज़र आती है। सो क्या आप भी ऐसा मानते हैं कि आज जब मानसून सेशन चल रहा है तो सरकार वाकई उस कमज़ोर स्थिति में आ, हमें देखने को मिल रही है? और दूसरी बात यह है कि चाहे बात लैक ऑफ ऑक्सीजन की हो, बात चाहे वैक्सीनेशन की इश्यू की हो, या फिर हम कहें पेगासस स्नूपिंग मामले की हो, सो इन सब पर भी सरकार, देश को सरकार से क्या मिला है, आइए इस पर बात करते हैं। लेकिन एक बार फिर से वही अपील कि आप भी ज़रूर जुड़िएगा और अपनी बात हमारे साथ साझा कीजिएगा, हमें कॉल कर कर STRAIGHT TALK का हिस्सा ज़रूर बनेगा। देखिए, कहते हैं कि आधा अधूरा सच एक तरीके का विश्वासघात होता है, जो कि नीरे झूठ या फिर अटूट सच से भी ज्यादा डेंजरस हो सकता है, क्योंकि आधा सच जो होता है, आधा सच जो नफरत और क्रूरता को पनपने देता है, वो बड़ा ही अनक्लियर सा होता है, इसलिए ये ज्यादा डेंजरस माना जाता है। पर हम उसे समझ नहीं पाते और उसका रंग झूठ के कालेपन और सच की सफेदी से ज्यादा गाढ़ा हो जाता है। अब जब हम संसद की बात कर रहे हैं, संसद में ऑक्सीजन की कमी की सबसे पहले हम बात करेंगे, हालाँकि वैक्सीन की बात भी उठाएँगे और पेगासस स्नूपिंग मामले की भी बात उठाएँगे, क्योंकि ये जो है मामले संसद में काफी ज्यादा सुर्खियों में हैं। ऑक्सीजन की कमी वाला हम बयान देखते हैं कि आप जानते हैं कि डेथ सर्टिफिकेट में ऑक्सीजन की कमी जैसा कभी कोई कॉलम नहीं होता है। संसद में सरकार का ये बयान हमने सुना, आपने भी सुना। महामारी की दूसरी लहर के दौरान ऑक्सीजन की कमी से किसी की मौत नहीं हुई। सरकार का बयान सच्चा था, पर पूरा सच भी नहीं था। तकनीकी रूप से ही सही था, क्योंकि अस्पताल में हर मरीज किसी न किसी बीमारी की वजह से भर्ती उस वक्त भी थे और आज भी हैं। उन्हें कोविड है या कैंसर या फेफड़ों का इन्फेक्शन, क्या अस्पताल में कोई ऑक्सीजन लेने के लिए भर्ती होता है?
अब ये कोई बीमारी तो है नहीं, इसलिए जब किसी बेचारे इंसान की मौत ऑक्सीजन सप्लाई ना मिलने की वजह से होती है तो आप यही एक्सपेक्ट करते हैं कि अस्पताल वाले डेथ सर्टिफिकेट में लिखेंगे कोविड या कैंसर या फेफड़ों के इन्फेक्शन से पीड़ित मरीज की इतने बजे इतनी तारीख को मौत हुई। लेकिन हम सभी जानते हैं कि ये एक डरावना आधा अधूरा सच है, क्योंकि पिछले दिनों पूरा देश कई भयानक तस्वीरें देख चुका है। हाफते मरीज, बेबस डॉक्टर, रोते बिलखते रिश्तेदार, शमशान कब्रिस्तानों में शवों की लंबी कतारें और बदकिस्मती से ये सच्चाई उस आधे अधूरे सच की जो संकरी दरार है उसमें कहीं ना कहीं गुम हो जाती है। अगर आज बिन ऑक्सीजन तड़पते लोग झूठे नहीं थे तो सरकार को उस हॉरर स्टोरी का आ, we, आ, विश के रिकैप जो है वो जरूर देखने की जरूरत है। ये तो हो गई लैक ऑफ ऑक्सीजन की बात। बात पेगासस की करें, पेगासस के मामले की जब हम बात करते हैं तो इसमें भी आधा अधूरा सच ही सामने आ जाता है। क्यों? शायद देखिए ये आधे अधूरे सच का ही दौर है, क्योंकि सरकार नहीं बता रही है या वो नहीं बताएगी कि वो पेगासस की मगरूर मालिक है या नहीं। अब इसका जवाब सीधा सा है, हाँ या नहीं। लेकिन कैबिनेट मंत्री शब्दों का जाल बुनने में लग गए, चालाकी से सबको चकमा भी देते नजर आए या आधा अधूरा सच भी हमें बताते नजर आए। सवाल किया जाता है कि क्या आप उन सरकारों में से एक हैं जिन्होंने इजराइल से हैकिंग स्पाईवेयर खरीदा? अब न्यूयॉर्क टाइम्स की उस रिपोर्ट का क्या जिसमें एनएसओ के सोर्सेज के हवाले से कहा गया कि भारत उन छह खरीदारों में से एक है? जवाब मिलता है कि हमने हैकिंग नहीं की, ये विदेशी ताकतें हमारी तरक्की को धूमिल करने की कोशिश कर रही है। वो लोग बार-बार रटते हैं और इस सवाल को टालते हैं कि अगर एक विदेशी ताकत हमारे प्रमुख मंत्रियों, राजनेताओं, अधिकारियों, जर्नलिस्ट, पत्रकारों, इन सब की जासूसी कर रही है तो सरकार उस अपराधी को पकड़ने के लिए जमीन आसमान एक क्यों नहीं करते हैं? लेकिन सबसे बड़ा शिकार तो फ्रांस के राष्ट्रपति और चौदह कैबिनेट मंत्री हैं, यानी भारत खास निशाना नहीं था। आप भी इस बात को मानते हैं? खैर, इस बात का जवाब आ, देने की आ, बात कही गई कि किसी शैतानी विदेशी ताकत को उस मामूली औरत का फोन है करके क्या मिलेगा जिसने भारत के मुख्य न्यायाधीश पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया है। वो भारत के पीएम, गृह मंत्री और रक्षा मंत्री को छोड़कर राहुल गांधी के दोस्तों के पीछे भागेगी। सो हम देखते हैं कि इस तरीके के सवालों की जो बौछार है वो संसद में की गई। हम देखते हैं कि हर बार अधूरे जवाबों की जो बौछार है वो देखने को मिल रही है। दैट इज वाई एक आम सवाल जो खड़ा हो गया है कि सरकार का इस बार जो रुख है वो बड़ा ही अनक्लियर सा नजर आता है, बहुत ही इनसफिशिएंट नजर आता है। सो, अधूरे जवाबों की जो बौछार है वो हमें देखने को मिल रही है। सवाल ये भी उठते हैं संसद में कि आप दर्जन भर से ज्यादा विदेशी पब्लिकेशंस पर ये आरोप कैसे लगा सकते हैं कि उन्होंने भारत में संसद के मानसून सत्र में रुकावट पैदा करने के लिए ये क्रोनोलॉजी बनाई, जबकि उनके लिए इस सेशन का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। इस पर पलटवार होता है कि लेकिन हमने एमएनएसटी।
से इस बात से पहले ही इनकार कर दिया है कि ये लिस्ट सच्ची है। एक और सवाल किया जाता है कि आप लोग इस पूरी आपराधिक साजिश का पर्दाफाश करने के लिए जांच टीम क्यों नहीं बनाते, क्योंकि हैकिंग हमारे कानून में पूरी तरीके से इलीगल है। सो इस पर सटाक सा जवाब मिलता है, कांग्रेस पार्टी हमारे बढ़ते कदमों को नाकाम करना चाहती है, उसने भारत विरोधी ताकतों से हाथ मिला लिया है। इन पैतरों के आगे सवाल करने वाला हथियार डाल देता है। हर सवाल पर आधे अधूरे जवाबों की एक बौछार जो है वो देखने को मिल रही, क्योंकि आधे सच की चिकनी दरारों में सब कुछ फिसल जाता है, छींटाकशी हो या फिर वो गाली गलोच हो या फिर सारे दाग धब्बे। सो सिचुएशन आज हमें संसद में वही नजर आती है, लेकिन आप इसे कितने वाकिफ हैं, आप कैसे कितना अग्री करते हैं, आप अपनी बात, अपना ओपिनियन हमारे साथ जरूर साझा कीजिएगा। सो, हम हमने उन सवालों को आपके सामने रखा जो अभी विपक्ष की ओर से रखे गए हैं। हालांकि विपक्ष का भी जो एक रुख है हम उसे बिल्कुल सही नहीं मानते हैं। सवाल जवाब जरूर होने चाहिए, लेकिन मौजूदा स्थिति को देखते हुए कि अभी अभी फिलहाल कौन से क्वेश्चंस डिबेटेबल हैं, सो ये क्वेश्चंस भी काफी डिबेटेबल रहे जो विपक्ष की ओर से पूछे गए हैं, लेकिन हम देखते हैं कि जवाब जो दिया जाता है वो काफ़ी इनसफिशिएंट और बहुत ही ज़्यादा अनक्लियर लगता है। सो हम देखते हैं कि आज सोशल प्लेटफॉर्म पर भी कुछ ऐसे ही बातों की जो है वो बाढ़ सी आ गई है, जिस पर सरकार के रुख को लेकर सब कंपेयर करने लगे हैं कि सरकार ऐसा लगता है कि बैकफुट पर आ गई है कि विपक्ष के सवालों का जवाब उनसे देते बन नहीं रहा है। सो, इन सब सवालों का सामना करते ही सरकार जो है वो एक तरीके से बैकफुट पर आ गई है, ये बातें कही जा रही हैं। हम देखते हैं कि अतीत के अनुभवों से सबक लेते हुए विपक्ष ने कहीं ना कहीं आज हो हंगामा हो हल्ला जरूर हो रहा है, उनका रुख भी सही नहीं है क्योंकि संसद की कार्रवाई को शांतिपूर्ण तरीके से चलना भी जरूरी है। सो आ, इन सब चीजों से अनुभव सीखते हुए हम देखते हैं कि विपक्ष ने संसद के मौजूदा सत्र में आ, इस दौर में सरकार को दोनों सदनों में काफी घेरा है और इसमें काफी सफलता भी उन्होंने हासिल कर ली है। विपक्ष के हमलों से बचने के लिए सरकार और सरकार के पूर्व और मौजूदा सूचना और संचार सूचना तकनीकी मंत्री रविशंकर प्रसाद हों, अश्विनी वैष्णव हो, इनके पास ये कहने के सिवाय और कोई चारा नहीं रह गया कि उनकी जानकारी के हिसाब से, जी हाँ, अकॉर्डिंग टू their knowledge, सरकार ने किसी भी गैर कानूनी तरीके से किसी की जासूसी नहीं की। मतलब ये कि जासूसी तो शायद की गई, लेकिन इस तरीके से नहीं की जिस तरीके का उल्लेख संसद में किया जा रहा है। शायद इसीलिए सरकार ने संसद में, संसद के सदन पटल पर इस सॉफ्टवेयर की खरीद को लेकर पूछे गए विपक्ष के किसी भी सवाल का जो है एक ऑफिशियल आंसर कहें वो देना उचित अभी तक नहीं समझा है। फिर हमने देखिए पेगासस के बाद हमने जब हम बात वैक्सीनेशन की करें सो अब इस पर भी आधी अधूरी बात क्या है। हम देखते हैं कि बदकिस्मती से सरकार भारत में टीकाकरण का सत्य अब तक का सबसे ज्यादा तबाह करने वाला एक आधा अधूरा सच है। अब आप सोचेंगे क्यों? पिछले साल स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त 2020 को देश को यह भरोसा दिलाया गया कि हम टीकाकरण के मामले में शिखर पर हैं। फिर 140 दिन बाद हमें पता चला कि वैक्सीन की एक शीशी का ऑर्डर भी अभी पक्का नहीं हुआ, क्योंकि वैक्सीनेशन अभियान को शुरू होने में 15 दिन लग गए। फिर हमें बताया गया कि सभी फ्रंटलाइन वर्कर्स और सीनियर सिटीजन्स जो कि करीब 300 मिलियन हैं, इनका टीकाकरण जुलाई 2021 तक पूरा हो जाएगा। आज हालात ये हैं कि एक तिहाई लक्ष्य भी पूरा नहीं हो पाया है। फिर ये पता चलता है कि हर एडल्ट, हर वयस्क नागरिक को दिसंबर 2021 तक पूरी तरीके से वैक्सीनेट कर दिया जाएगा। सो इस टारगेट के लिए भी हर रोज औसत 10 मिलियन डोजेस की जरूरत होगी, लेकिन हम अभी सिर्फ 4 मिलियन से कम के साथ जूझ रहे हैं। और हम देखते हैं कि आखिर में सरकार ने संसद में इस पर भी एक दिन में अलग थलग जो है जवाब दे दिए और नए आधे अधूरे सच जो हैं वो गढ़ दिए। एक जवाब में कोविशील्ड की एक महीने की क्षमता 110 मिलियन थी और दूसरे में जादुई तरीके से 103 मिलियन हो गई। कोवैक्सीन की मासिक क्षमता की सही आंकड़े जब हम देखते हैं तो उसमें भी आंकड़े जो हैं वो बदलते गए। 25 मिलियन से कभी साढ़े सत्रह मिलियन, फिर 20 मिलियन से 55 मिलियन और एक बार तो 80 मिलियन। सो ओवरऑल कहने का मतलब है कि जब एक आधी सच्चाई में सच्चाई आधी भी ना रहे, सो एक चौथाई हो जाए और फिर उससे भी कम होती जाए, सो आपको कहीं ना कहीं मेजर करना पड़े कि सच में सच्चाई का अंश कहाँ है, बचा भी है या नहीं। सो कैलकुलेट कीजिए तो इसमें सच का हिस्सा एक बटा छह सौ पच्चीस रह जाता है, यानी कि साबित हो जाता है कि आधे अधूरे जो सत्य है वो हमारे अर्ध लोकतंत्र में सरकार की एक कहें क्या धूर्त रणनीति बन गया है। क्या ऐसा कहा जा सकता है? क्या माना जाए कि इस बार संसद के मानसून सत्र में हमें नरेंद्र मोदी सरकार जो है वो कमजोर स्थिति में नजर आती है? मोदी सरकार 2.0 का तीसरा मानसून सेशन, पहले दो के मानसून सेशन यानी कि 2019 और 2020, इनसे हम कंपेयर भी कर रहे हैं और इनसे ये आज का मानसून सेशन बहुत ज़्यादा अलग है। और क्योंकि प्रचंड बहुमत के साथ सत्ता में वापस आने के बाद पीएम नरेंद्र मोदी अपनी सियासत में उस वक्त टॉप पर थे, क्योंकि उन्होंने हिंदुत्व के एजेंडे के मुख्य मुद्दों और विवादास्पद सुधारों के साथ आ, तमाम कठोर रुख अपनाया। सो ये एक तरीके का संयोग हम कह सकते हैं, लेकिन ये दिलचस्प भी है कि उन्होंने लगातार दो मानसून सेशंस का इस्तेमाल बखूबी ताकत और बहुत ही अच्छे से किया, जिसके परिणाम स्वरूप तमाम जो उस वक्त के मसले, अनुच्छेद 370, लद्दाख, इनको अलग करने के बाद जम्मू कश्मीर को एक यूटी में बदलना, तीन तलाक पर बैन लगा देना और कंट्रोवर्शियल अभी फिलहाल जिस पर लगातार विपक्ष का रुख और किसान भी लगातार अपनी कोशिश कर रहे हैं कि मांगें जो उनकी हैं उनको तुरंत मान लिया जाए। सो इस विवादित कृषि कानून और श्रम कानून को बिना बहस के उस वक्त तो पारित करवा दिया गया, जिससे विपक्ष भी हैरान रह गया। सो आज हालात बदल गए हैं। सो ये मोदी सरकार ही है जो पहले दिन से ही उग्र विपक्ष के साथ मानसूनी तूफान में फंस गई है, जिसकी वजह से पीएम नरेंद्र मोदी अपने नए नवेले प्रधान मंत्रियों का इंट्रोडक्शन तक नहीं करा पाए हैं। सो एक्सपीरियंस्ड अनुभव मोदी के लिए अनोखा और अप्रिय दोनों ही ये इस वक्त रहा होगा, क्योंकि उन्होंने हमेशा संसद में अपना दबदबा कायम रखा है, अपने बात, अपने जेस्चर से, अपने हाव भावों से और अच्छे अच्छे चुटकुलों से विपक्ष का हमेशा मुंह बंद करवाया और संसद का माहौल हमेशा ही खुशनुमा कर दिया। लेकिन इस बार वैसा कुछ नजर नहीं आता है। जब हम सवालों पर एक बार फिर से नजर दौड़ाते हैं और चाहेंगे कि इस पर अपनी जो बात है जरूर रखें। सवाल ये कि क्या संसद में, संसद के मानसून सेशन में क्या आपको भी लगता है कि इस बार मोदी सरकार काफी वीक पोजीशन में नजर आता है? सवाल ये भी कि ऑक्सीजन की कमी का मुद्दा हो, वैक्सीनेशन का मुद्दा है जिस पर हमने अभी अभी बात रखी, बात चाहे अभी चल रहे पेगासस स्नूपिंग मामले की क्यों ना हो, सो इन तीनों पर ही देश को सरकार से इस वक्त क्या मिला है, इन सब सवालों पर ये जो पूछे गए हैं विपक्ष की ओर से, इन पर सरकार के रुख पर जब आप अपनी बात रखें, सो आप इस पर अपनी क्या बात रखेंगे? सवाल ये भी कि हाल ही के उठाए गए विपक्ष की ओर से जो मसले हैं उन पर सरकार का जो जवाब है वो आपको कैसा लगता है? क्या आपको नहीं लगता है कि वो काफी इंसफिशिएंट है और अनक्लियर है? संसद का मानसून सत्र जो है क्या हंगामे की भेंट ही चढ़ जाएगा? तीस जो बिल पड़े हैं उनका क्या होगा? क्योंकि तीस बिल बनाम कोरोना त्रासदी के गुस्से से जो है मोदी सरकार कैसे निपटेगी? अब तक की स्थिति पर आप जब देखते हैं तो इस पर अपनी क्या बात रखेंगे? मानसून सत्र में मुद्दों की बाढ़ है, लेकिन सरकार आज आपको कितनी तैयार नजर आती है? संसद में विपक्ष की भूमिका, क्योंकि काफी हो हल्ला हुआ है और संसद की गरिमा को भी काफी भंग इस बार किया गया है, नया बिल्कुल नहीं है, लेकिन जी हाँ, संसद का शांतिप्रिय तरीके से चलना वो भी बड़ा जरूरी हो जाता है। सो अब तक के विपक्ष के रुख को लेकर आप क्या कहेंगे? Do call us and share your opinion. फिलहाल एक और थोड़े से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, जल्द लौटेंगे। Welcome back after the break. आप देख रहे हैं straighttalk. बात एक बार फिर से आज मानसून सेशन के दूसरे हफ्ते की। संसद देखिए वो मंच होता है जिस पर राष्ट्रीय राजनीति की गतिशीलता चलती है और हर एक सत्र सत्ताधारी हो या फिर विपक्षी दल हो, इनके बीच ये निर्धारित करने के लिए एक लड़ाई होती है कि कौन कैसा एजेंडा सेट करता है या नैरेटिव सेट करता है। चल रहे मानसून सेशन के शुरुआती जो संकेत थे उनसे साफ नजर आता है कि विपक्षी, विपक्ष जो है वो मोदी सरकार से एक कदम जो है वो आज आगे है और सरकार बैकफुट पर। अभी शुरुआती दिन है, लड़ाई अभी जारी है, अभी बाकी दिन भी हैं, दिन और भी बाकी हैं, लेकिन पहली बार for the very first time जब से मोदी एक अपराजित शक्ति के रूप में उभरे हैं, उनके कवच में जो है आज दरारें दिखाई देती हैं। सेशन शुरू होने से पहले विपक्ष ने सरकार को कटघरे में खड़ा करने के लिए तीन मुद्दों को अपना हथियार बनाया। इनमें पेट्रोल की कीमतों में भारी बढ़ोतरी से इंस्पायर्ड मुद्रास्फीति, कोविड महामारी के मिसमैनेजमेंट और नए कृषि कानूनों पर किसानों का प्रदर्शन। पेगासस स्पाईवेयर विवाद भी विपक्ष के लिए एक अप्रत्याशित बोनस के रूप में आ गया, जो इसे चौथा मजबूत मुद्दा बनाता है। और ये मुद्दा वैसा ही है जैसा कि वाटरगेट घोटाले में फंसने के बाद तत्कालीन अमेरिकी राष्ट्रपति रिचर्ड निक्सन को 1974 में इस्तीफा देने के लिए मजबूर होना पड़ा था। पेगासस स्नूपगेट के खुलासे अभी उतने विस्फोटक भी नहीं है, लेकिन सरकार की कहीं एक असंगत रक्षा और विदेशी हाथ के उस घिसे पिटे राग से पता चलता है कि ये न केवल घरेलू प्रभाव बल्कि एक अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव के बारे में भी चिंतित है। सो पेगासस जासूसी के लिए टारगेट नामों की सूची में फ्रांस के राष्ट्रपति मैनुअल मैक्रों और पीएम, पाकिस्तानी पीएम इमरान खान सहित दुनिया के कई नेताओं के शामिल होने की खबरों से इसकी चिंता और बढ़ गई। सो मानसून सेशन में भी मोदी सरकार के मंत्री और सांसद कोविड मिसमैनेजमेंट, बढ़ती महँगाई और किसानों के आंदोलन के मुद्दों पर विपक्ष का मुकाबला करने के लिए तैयारी करके आए थे। सच्चाई तो ये है कि खुद पीएम मोदी द्वारा महामारी को कंट्रोल करने के लिए सरकार के कदमों पर पावर पॉइंट ब्रीफिंग की पेशकश करके विपक्षी हमले को पहले से ही रोकने की एक कोशिश की गई, लेकिन अचानक एक ऐसा मुद्दा सामने आ गया जो सरकार के लिए आउट ऑफ <laughs> कहीं सिलेबस भी साबित हो सकता है। सो, ऐसा लगता है कि सत्र की पूर्व संध्या पर, मतलब कि बीते शाम रविवार, क्योंकि मंडे से पिछले सोमवार से ही शुरू हुआ था और रविवार की पूर्व शाम पर एक ऐसा मुद्दा सामने आ जाता है जिस पर शायद सरकार को, को भी उम्मीद नहीं थी कि उस मामले पर संसद में इतना हो हल्ला हो जाएगा। सो, रविवार की शाम को पेगासस के खुलासे से वो अनजाने में ही फंसकर रह गए। सो, सरकार की तैयारियों को भांपते हुए विपक्ष अपना आज फायदा उठाने की लगातार कोशिश कर रहा है। बहुत हद तक कि आगे के खुलासे पर भी डिपेंड करता है और साथ ही टेररिस्ट के खिलाफ इस्तेमाल होने वाले स्पाईवेयर का सिविल सोसाइटी, विपक्षी नेताओं और पत्रकारों के खिलाफ मिसयूज पर एक अंतर्राष्ट्रीय समुदाय की प्रतिक्रिया पर भी निर्भर करता है। वहीं शायद इस वक्त तो विपक्ष को अपनी किस्मत पर उन्हें भी विश्वास नहीं हो रहा होगा कि सरकार की अपनी गलती के कारण विपक्ष को बैठे बिठाए उसकी ही लैप में एक बड़ा मुद्दा आ गिरा है। So in nutshell we want to say कि ऐसा लगता है कि एक मनोवैज्ञानिक जो युद्ध है वो शुरू हो गया है। बीजेपी ने विपक्ष से निपटने के लिए राज्य के नेताओं और प्रवक्ताओं की एक जबरदस्त सेना तैनात की है ताकि अपने पुराने और जाने पहचाने हथकंडों से इसे राष्ट्र विरोधी करार दिया जा सके। हालाँकि लगता है कि विपक्ष के अपने तिलिस्म को फिर से खोज लिया गया है और हाल ही के विधानसभा चुनावों में मोदी के नेतृत्व वाले बीजेपी अभियान पर भी ममता बनर्जी की प्रचंड जीत के साथ ये बंगाल का प्रभाव हो सकता है। नमस्कार भास्कर जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका STRAIGHT TALK में।
नमस्कार जी जी।
इस पे मैं अपना थोड़े से मैं जो मुझे समझ में आता है मैं अपने विचार रख देता हूँ जी।
श्योर सर।
अब देखिए ये जो आ, किसान का है बड़े समय से चल रहा है। अब मुझे तो लगता है ये काफी ज्यादा हो गया है, ये गवर्नमेंट ने काफी जितनी ढील देनी चाहिए।
सर आप पेगासस पर भी बात कीजिएगा,
हाँ जी,
आप पेगासस पर भी बात कीजिएगा, दूसरे मुद्दों की भी जरूर बात कीजिएगा।
हाँ जी, <laughs> हाँ हाँ बिल, बिल्कुल जी, बिल्कुल उस पर भी आएँगे जी।
जी जी जी, हाँ जी, डेफिनेटली डेफिनेटली जी।
अब सारों को एक साथ तो नहीं कर सकते ना जी, बारी बारी से ही कर सकते हैं। हाँ तो हाँ जी, थैंक यू जी। तो अब आ, अच्छा है ये डिमॉन्स्ट्रेशन होनी चाहिए, आज़ादी होनी चाहिए, लेकिन अगर जब ज़्यादा ही हो जाती है, ये चीनी भी अगर हम अपनी चाय में ज़्यादा डाल लेते तो वो भी खराब लगती है।
हम्म,
तो ये भी मुझे लगता है कुछ ऐसा ही हुआ है।
हाँ जी,
और वो आ, मुझे तो वो पता नहीं है कि वो क्यों ऐसा कर, इतनी ढील क्यों दी गई, पर चलो दी गई। और अब फिर ये है कि वो गले की फांसी बनती जा रही है, वो ये बढ़ता ही जा रहा है जी। अब हम लखनऊ जाएँगे, अब यहाँ जाएँगे, वो लीडरशिप भी बड़ी होती जा रही है। पर चलिए मैं हम इस पर मैं शॉर्ट कर देता हूँ, बड़ा सिंपल कि आप देखिए कहीं ना कहीं तो देखिए इनको काटना, हमने तो खैर पहले समय से ही कहा था कि ये जो है स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है, अब वो कांग्रेस वाले और दूसरे वापस साथ साथ आ ही गए हैं, वो दूर पहले दूर बैठ देखे तो वो आ गए साथ।
हम्म हम्म, हाँ जी, हम्म
तो अब देखिए कि अब जो गवर्नमेंट को चाहिए कि अगर तो वो इसी तरह से वो तमाशा देखते रहेंगे, ये ट्रैक्टर के बैठ के आ जाएगा, वो टिकैत कुछ और करेगा, मैं वहां जाऊंगा, मैं वहां जाऊंगा, और सिर्फ ये गवर्नमेंट तमाशा देखेगी, तो मुझे लगता है कि वो अपनी क्रेडिबिलिटी को खराब करेगी।
हम्म
इसका सिर्फ यही देखिए एक बड़ा सिंपल सा रीजन है कि जब आप कह रहे हैं कि ये किसानों के फायदे के लिए है, और ये तो हमें भी दिखाई भी दे रहा है कि वो लिमिटेड बड़े थोड़े से लोग हैं, वहीं से आ रहे हैं, वहीं से जा, आ जा रहे हैं, कहीं और से आ, आ जा नहीं रहे। तो अब जो बाकी के जो 95% है या 90% है, उनको एनकरेज करना चाहिए कि आप आइए, आप अपने फायदे बताइए, आप यहाँ आके कहिए, जहां जहां भी जाएं, जहां जहां भी जाते हैं, चाहे जंतर मंतर है, चाहे सिंधु बॉर्डर है, चाहे कोई सा भी बॉर्डर है, आपने वहां जाना है और इनको इनके कहना है कि हमें इसका बेनिफिट हुआ है, हमें हम इसको वापस नहीं चाहते।
हम्म हम्म, बिल्कुल डेफिनेटली। हम्म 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 हम्म, जी
अगर गवर्नमेंट वापस करेगी तो हम प्रदर्शन करेंगे, हम ये हम अब हम करेंगे, ये जहां तुम करोगे अपोजिट हम ये आके करेंगे कि ये हम होने नहीं देंगे, हम वापस होने नहीं देंगे, हमें इसके बेनिफिट हुए हैं।
जी, हम्म हम्म
तो अगर ये वो साइलेंट बैठे रहेंगे तो एक गलत मैसेज जाएगा। तो मुझे लगता है कि ये काउंटर करने के लिए ये जहां जहां भी ये है वहां वहां वो तो मेजोरिटी में वो कर उनको सबको फायदा हुआ है, और अगर सच में ही फायदा हुआ है तो उनको उनको वहां आना चाहिए और इन सबको सामने मैच करना चाहिए।
हम्म, जी जी,
और जब वो आउट नंबर होंगे तो ये ऑटोमेटिकली ये फिर इनका हो जाएगा कि हम एक्सपोज हो गए।
हम्म
तो चुपचाप मुझे लगता है कि वो दिन चले गए, वो गवर्नमेंट को और और ढील नहीं देनी चाहिए।
हम्म,
तो वो मुझे जो लगता है कि काउंटर सरकार को विदाउट फेल और अर्जेंटली करना चाहिए।
ओके, हम्म हम्म
अच्छा, दूसरी बात, ये जो वैक्सीनेशन का है, देखिए अब इतनी बड़ी पॉपुलेशन है और कोई फ्री तो कोई देगा फ्री तो कितनी देगा? पैसे लगेंगे ना। हम भी अपने घर का बजट देखते हैं तो अगर कोई चीज महँगी होती है तो उसको पोस्टपोन कर देते हैं या नहीं खरीद सकते। यही कंट्री का हिसाब है। और ये इन सब जो डिस्ट्रक्टिव लीडर्स है ना, ये राहुल खान और ये दूसरे ममता फमता, इन सबको ये गवर्नमेंट में रह चुके हैं, ये करते हैं काम। इनको पता है कि गवर्नमेंट ये कितने के आएँगे और कितनी हमारी पब्लिक है, कितनी जरूरत है। गवर्नमेंट को इसी पे करो, जब ये खरीद ही नहीं सकेंगे बदनाम करो अपने। ये तो बड़ी सीधी सी बात है कि
नहीं सर, बदनाम नहीं नहीं सर, यहाँ पर जब हम वैक्सीनेशन की बात कर रहे हैं तो हम तो सर उस टारगेट को लेकर भी चल रहे हैं ना, क्योंकि ये टारगेट जो रखे गए थे वो तो खुद सरकार की ओर से रखे गए थे और अभी तक हमें वो अच्छे से याद है स्टेटमेंट सारी की सारी जो सरकार की ओर से ही दी गई थी कि इतना टारगेट है और इतने टाइम पे हमने ये अचीव कर लेना है। डेफिनेटली बीच में कुछ प्रॉब्लम्स आई, उसकी वजह से अब वो नहीं हो पाया है, लेकिन हमने तो ओवरऑल ये बात इस पर की ना कि जो भी एक आधा अधूरा सच जो है वो सरकार का सामने आया है ऐसे तमाम मसलों पर।
नहीं आया तो है। अब देखिए वो अब वो कितना एक आपके घर में आप अपने बाप है या मदर है, वो तो आपको साफ कह देंगे कि हमें कम है, मैं ये हम ये कर सकते हैं, दूसरे बच्चे समझ भी जाएँगे। और लेकिन अगर जो ये जो जब देश की बात होती है ना, ये जगह जगह के ये पांच उंगलियां बराबर नहीं है, तो ये कुछ ना कुछ गड़बड़ी करेंगी। ये ऐसे थोड़ी है कि सरकार के साथ बैठ के इतना कोऑपरेट करेंगे, अच्छा हम बताइए कि कैसे करना है, कम है हम क्या करें।
हम्म।
ये वो लोग तो है नहीं, ये तो मौज लेने वाले लोग हैं, तमाशे तो ये तमाशबीन वाले लोग हैं।
हम्म। हम्म।
हम यहाँ करेंगे, वो पाकिस्तान से भी बुलवाएंगे, वो कहीं और से बुलवाएंगे, आवाज करेंगे, अच्छा तुम ट्वीट करो, ये करो, ये तो वो तमाशबीन वाले लोग हैं ना।
हम्म। हाँ, रेदर देन कि आप हंगामा करो। जी।
तो आई, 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 तो ये देखिए ये ऑनेस्ट नहीं है।
हम्म।
ये लोगों को समझना चाहिए कि थोड़ी बहुत ठीक है कर लो, लेकिन एक लिमिट है ना।
हम्म।
अब आंदोलन होता जा रहा है, आप तो मैच नहीं करा रहे, मैच कराइए उसको।
एक लिमिट होती है डेफिनेटली। हम्म।
और जब वो जो चीज खरीदनी है उसके लिए पैसे लगेंगे, कहाँ से आएंगे?
हम्म। हम्म।
इतनी पॉपुलेशन तुम कर लोगे, कीड़े मकोड़ों के लिए तरह तो हम लोग भाग रहे हैं, वैसे गरीब कंट्री है, और तुम मैं ये ये टारगेट मैच करो, वो टारगेट मैच करो।
जी। ठीक। हम्म। हम्म। भास्कर जी, मैं आपको भी बीच में, हाँ बिल्कुल, मैं आपको बीच में भी रोक रही हूँ क्योंकि मुझे एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पे रुकना है। सो ब्रेक के बाद मैं आपकी अ, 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 अधूरी बात को जरूर सुनूंगी।
कोई बात नहीं, thank you,
ठीक है सर जी। जी चलिए एक छोटे से ब्रेक के लिए यहाँ पे रुक रहे हैं, चल लौटेंगे STRAIGHT TALK में। चलिए ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं STRAIGHT TALK में। ब्रेक में जाने से पहले भास्कर जी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। Sir welcome back after the break, अपनी बात रखिएगा। हेलो जी।
धन्यवाद जी। इसमें देखिए मुझे थोड़े से मैं और इसमें थोड़ा थोड़ा जो मुझे लगता है कि मैं एक्सप्लेन कर सकता हूँ वो ये है कि अब ये तो जिस तरह के इन्होंने एटीट्यूड अपोजिशन ने अपनाया हुआ, ये तो करने नहीं देंगे। हमने तो खैर जब ये चली थी हमने तो तब भी कहा था कि पूरे का पूरा सेशन ये प्रोग्राम बना हुआ है कि सरकारी काम को चलने नहीं देंगे, ये इन्होंने ऐसे ही करना है। तो अब मुझे लगता है कि क्योंकि गवर्नमेंट के पास और फिर अगर ये सक्सेसफुल हो जाते हैं और जो अभी तक ये दो चार ये पूरा हफ़्ता हो ही गया है तो फिर इनके पास एक नैरेटिव बन जाएगा, एक इनका वो बन जाएगा मॉरल बन जाएगा कि हम, देखिए हमने काम, सरकार के काम को नहीं करने दिया। ये इसको ये अपने वेस्टेज ऑफ़ टाइम और डिस्ट्रैक्शन को ये पॉजिटिव में लोगों में फैलाएँगे।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को पूरा इनको बता देना चाहिए कि दोस्तों हमने आपको पूरा समय दिया है और आप इसमें कोई भागीदार नहीं बन रहे हैं।
हम्म।
तो हमारे पास नहीं है और फिर ये गवर्नमेंट के पास पूरी मेजोरिटी है लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी कि फ्रेंड let us discuss और लोगों को भी बता दें कि हम कर रहे हैं, लेकिन ये भाग रहे हैं, ये, ये करना चाहते हैं। तो आइए, ये टाइम है, चार बजे के बाद, दस बजे के बाद जो भी है, इसके बाद हम ये कर देंगे।
हम्म।
तो आपकी मर्ज़ी है, दरवाजे खुले हैं, आ जाइए। अगर आप नहीं आना चाहते तो दरवाजे तब भी खुले, आप जा भी सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट को, देश को बता देना चाहिए कि हम काम कर रहे हैं और हम काम करेंगे, कि हमें रोक नहीं सकते।
हम्म। हम्म।
तो अगर उनको हॉस्टेज गवर्नमेंट को नहीं बनाना चाहिए, सिर्फ़ देखते रहें और ये जो है वो डांस ड्रामा करें, वो मुझे लगता है कि वो गवर्नमेंट के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म।
और फिर जो आपने वहाँ जो जो अपने वो जो उस पर जासूसी का बोला था कि आप देखिए वो तो वो जो कंपनी है ना, वो भी वो भी उसने भी कहा है कि ये कहाँ से ये फिगर आ गई हमें भी पता नहीं। उन्होंने भी छुटला दिया बाद में कि ये 300 तो नाम ही नहीं थे या ऐसे कुछ है कि लेकिन एक पर यहाँ एक वो चला हुआ है कि थोड़ा सा कहीं कहीं से खबर उड़वा देते हैं और उसको तो लेके आंधी की स्पीड से भागते हैं।
हम्म। हम्म।
बाद में वो कहते रहते हैं कि भैया माफ़ कर दो, गलती हो गई, हाँ, हमारे बाप की भी तोबा, लेकिन उसको कौन सुनेगा? वो तो फिर आंधी की तरह ये तो उन्होंने एक वो बनाया हुआ है ना कि कहीं से एक खबर उड़वा दी, ट्वीट करा दिया, कुछ करा दिया, बस उसको लेके तो बस भाग पड़े। बाद में तुम रोते रहो, माफ़ी मांगते रहो, भैया क्या हो गया, वो क्या माफ़ी मांगे, गलती हो गई, था ही नहीं, पर उसको कौन सुनता है, वो तो गया। तो वो वो ऐसा है और ये ऐसा कभी प्रूव ही नहीं कर रहे कि हम देश के साथ चलना चाहते हैं, हम गवर्नमेंट के साथ कुछ तो कहीं तो कुछ अच्छा चल कल चल के दिखाएँ, तो वो ऐसा वो कर ही नहीं रहे हैं।
ओके। हम्म।
किसकी किसकी क्या वो <clears throat> सीक्रेट आउट हुई है वो भी तो बता देना भाई। मैं भाई मैं बड़ा अच्छा कुछ कर रहा था, ये राहुल जी बता दें, गांधी ये खान साहब बता दें कि मैं बड़ा अच्छा कर रहा था, वो आउट हो गया, मैं क्या करूं, मेरा तो प्रोग्राम बड़ा अच्छा था। कहने का मतलब ये है कि देखिए ये डांस ड्रामे लोगों लोगों को थोड़ा मुझे लगता है कि शायद वो सुन, सुन, समझते भी हैं और उनको समझना भी चाहिए ये, ये डांस ड्रामे वाली ये जो।
ओके।
और अब चीज मैं <laughs> एक चीज और सच अच्छा किया, ये मुझे थोड़ा सा आपने मौका दे दिया। मैं ये समझता हूँ कि अब देखिए कि ये जो इतने भी बड़े हैं, ये पाँच, दस या पंद्रह परसेंट होंगे या अपोजिशन वाले, इतना ही होगा, मुझे अब ये जल्दी से याद नहीं आ रहा है।
हम्म। जी सर। हम्म हम्म हम्म।
अब जो जो मोदी जी एक बहुत अच्छा काम कर सकते हैं कि he is very capable, very intelligent, इसमें कोई दो राय ही नहीं, उन्होंने प्रूव किया हुआ है। अब हम सोच रहे थे और लोग भी कह रहे थे कि अपोजिशन स्ट्रांग होनी, थोड़ी स्ट्रांग होती है तो गवर्नमेंट ठीक चलती है। अब देखिए गवर्नमेंट स्ट्रांग है और ये थोड़े से ही प्रॉब्लम कर रहे हैं।
हम्म।
मुझे लगता है कि मोदी जी थोड़ा इनको ध्यान से देखें और अगली बार इनको एक ऐसा हाथ मारें, कुछ ना कुछ देश के लिए करें, ये कहीं ना कहीं दूर दूर एक एक कहीं चेयर पे चेयर पे नजर आए।
चलिए सर, देखना होगा। बिल्कुल, हाँ, we wish the same. हाँ, क्योंकि मंगलवार को, हाँ, हम्म।
जस्ट let me know, एक, एक मिनट, एक मिनट मुझे कंप्लीट कर लेने दीजिए अब।
जी सर। हम्म।
और क्या, हाँ, ये इतना इनको करें कि जब ये कहीं फिर बोले भी ना तो पूछना पड़े कि कहाँ से कौन से सीट, सीट से कोई ये बोल रहा है, कोई कांग्रेसी है या जो ममता का है, दूसरा एक इतना टामा हो जाए ताकि देश की प्रोग्रेस हो, हो सके। ये इतने से होने के, इतने कम होने के बावजूद भी इन्होंने कंट्री को होस्टेज बनाया हुआ। मुझे लगता है कि ये गवर्नमेंट को इसका नोटिस लेना चाहिए और गवर्नमेंट को जरूर कुछ ऐसा बड़ा करें ताकि इतने भी अगली बार ना रहें कि ये सांस भी ले पाए।
हम्म हम्म हम्म।
तो मेरा ऐसा विश्वास है अगर ये करेंगे तो देश का भला होगा।
हम्म।
ये मेरे विचार हैं। बहुत बहुत धन्यवाद गीत जी, आपने फिर से मुझे मौका दिया।
ठीक है,
Thank you very much.
thank you so much sir, thank you so much call करने के लिए।
बहुत मच।
जी। सो डेफिनेटली सरकार तो अब इस पर सोच विचार करेगी, मंथन तो जरूर करेगी और मंगलवार को अब बैठक होनी है और देखना होगा कि अब तक के उठाए गए जितने भी मसले हैं उन सब पर अब सरकार का आगे क्या पलटवार रहेगा। लेकिन अभी हम सिर्फ अब स्थिति में रहकर ही अभी फिलहाल की सिचुएशन को देखें तो विपक्ष ने अपने तिलिस्म को कहीं ना कहीं खोजा है, इससे नकार इनकार नहीं किया जा सकता है। भले ही शोर शराबा हो रहा है, संसद की गरिमा को भी भंग किया जा रहा है, लेकिन इन सबसे इतर भी वहां पे उन्होंने अपने तिलिस्म को कहीं ना कहीं खोजा है। कैसे खोजा है? क्योंकि हाल ही के विधानसभा चुनावों में पीएम मोदी के नेतृत्व वाले बीजेपी अभियान पर ममता बनर्जी की प्रचंड जीत, इन सब के साथ बंगाल का प्रभाव, जिससे विपक्ष को उम्मीद है। ये भारतीय राजनीति के वरिष्ठ नेता शरद पवार की सक्रियता की रुचि भी हो सकती है, जो 2024 में पीएम मोदी के खिलाफ एकजुट लड़ाई लड़ने की तैयारी में है। ये चुनावी रणनीति का प्रशांत किशोर की रणनीति भी हो सकती है, जिन्होंने मोदी विरोधी पार्टियों को अपनी सेवाएं दी हैं। सो ओवरऑल शोर शराबा, हंगामा, इन सब की संभावना तो पहले से ही थी और पिछले एक हफ्ते से लेकर अभी तक सिर्फ सिर्फ संसद में हंगामा ही हो रहा है। उम्मीद थी कि इस मुश्किल दौर में जोर इस बात पर रहे कि डिबेटेबल क्वेश्चंस उठाए जाएं जिस पर एक्चुअल देश को जरूरत है, देश के लोगों को जरूरत है और सरकार से उन पर जवाब मांगा जाए।
इस बात की उम्मीद थी कि इस मुश्किल दौर में जोर इस बात पर रहे कि संसद के कामकाज पर नेगेटिव असर ना पड़े, लेकिन वही हो रहा है। हाल ही में सर्वोच्च न्यायालय ने एक टिप्पणी भी टिप्पणी में विधानसभा और लोकसभा और राज्यसभा, इन सब में संसदीय मर्यादाओं का उल्लंघन करने की बढ़ते इंसिडेंट्स पर चिंता जताई थी और आज जो संसद में स्थिति बनी हुई है उस हिसाब से हमारे पक्ष और विपक्ष में बैठे निर्वाचित प्रतिनिधियों को ये याद रखना चाहिए कि संसद की कार्रवाई पर जनता की गाड़ी कमाई खर्च होती है और इसलिए उसका उपयोग जन कल्याण और राष्ट्र विकास के लिए ही होना चाहिए। राजनीतिक स्वार्थ सिद्धि के लिए नहीं, संसद देश की सबसे बड़ी पंचायत होती है और इसकी बहसों, इसकी नीतियों और इसके विधि निर्धारणों और इसके प्रपोजल्स का जो दूरगामी प्रभाव पड़ता है ना, वो देशवासियों पर पड़ता है। सो आज स्थिति एकदम उलट है। संसद के मर्यादित क्रियाकलाप जहां भविष्य के लिए एक इंस्पिरेशन के रूप में प्रतिष्ठित होते हैं, तो वही ये अनुचित जो घटनाएं घट रही हैं लगातार, वो जनता को आज निराश करती हैं। इन डेढ़ सालों में, इन पैंडेमिक के पीरियड में देखिए जो कुछ भी हुआ है, अब डेफिनेटली वो तो आज संसद में उठना ही था और विपक्ष ने उन मसलों को उठाया भी है। आ, लेकिन जिस तरीके से अब सरकार का भी जवाब रहना चाहिए वो अभी तक सामने आया नहीं है, या फिर ये कहें कि उनको मौका नहीं मिला, क्या ये कहना सही रहेगा? आ, क्योंकि ये वही सरकार है जिसने 2019 और 20 में भी काफी मुखरता के साथ दूसरे कंटेम्प्रेरी इश्यूज पर काफी ज्यादा एक प्रभावपूर्ण कहें असर जो है वो लोगों पर डाला था। उस वक्त की जो संसद की कार्रवाई है उन सब पर दिए गए जो सरकार की ओर से बयान थे वो आज भी सबको याद हैं, उन तमाम कंटेम्प्रेरी इश्यूज पर जो फिलहाल अभी अनुचित घटनाएं घटी हैं आज जनता को निराश करती हैं। सो ठीक है, अगर विपक्ष का धर्म विरोध करना ही है तो कुछ मुद्दों पर उन्हें गंभीर होना ही पड़ेगा, लेकिन विरोध की आड़ में कहीं ऐसा ना हो कि आमजन का नुकसान हो जाए। आ, क्योंकि हम देखते हैं कि एक तो पैंडमिक चल रहा है और ऊपर से पिछले आठ महीनों से दिल्ली में बैठे आंदोलित किसान, इन्होंने भी तकरीबन सभी विपक्षी दलों से तीनों नए कृषि कानूनों के खिलाफ आवाज उठाने के लिए एक गुजारिश की है और उनकी आवाज उठेगी, ये निश्चित है। पर तय ये भी सरकार को करना होगा कि अब आगे करना क्या है। सो हम देख रहे हैं कि इस बार विपक्ष के पास मुद्दों की कमी बिल्कुल नहीं है। स्वतंत्र भारत की संसद में स्वस्थ परंपराएं डालने के लिए इस देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे लोकतंत्र हासिल करने वाले मनीषियों ने भी कड़ी मेहनत करके वर्तमान व्यवस्था देश की नई पीढ़ियों के हाथों में सौंपी है। सो अंततः इसकी देखभाल उसी ढंग से होनी चाहिए जिस तरीके से देश की आज़ादी की होती है। सो संसद को सर्वोच्च बनाकर हमारे पुरखों ने अभी तक यही सिद्ध किया था कि भारत की सर्वोच्च सत्ता में इसके आम आदमी की सीधी भागीदारी उसके द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के माध्यम से होगी। सो द्विसदनीय संसद की स्थापना करने के पीछे मकसद भी एक्चुअल में यही था कि राज्यों के संघ भारत में प्रत्येक राज्य की विविधता के अकॉर्डिंगली हर कानून की तस्दीक हो सके और केवल लोकसभा में प्राप्त बहुमत के आधार पर कोई भी सरकार लापरवाह ना हो सके या मनमानी ना कर सके, क्योंकि संसद का उच्च सदन कही जाने वाली राज्यसभा में विभिन्न राज्यों के राजनीतिक इक्वेशंस के अनुसार ही इसमें बैठे हुए सदस्यों का चयन होता है। सो ये खूबसूरत हमारे देश की संसदीय प्रणाली है का वो एक नक्काशीदार बूटा है जिसे बहुत ही बुद्धिमत्तापूर्वक अपनी समस्त कहें विशेषताओं का इस्तेमाल करते हुए संविधान सभा ने गढ़ा हुआ है। और अंततः इस सदन में बैठे हुए प्रत्येक सांसद का आज पहला कर्तव्य बनता है कि वो सभी प्रकार की उत्तेजनाओं या ऐसी झुंझुलाहटों पर काबू रखते हुए इसकी मर्यादा और गरिमा को कायम रख सके। लेकिन पिछले तीन दशकों से हम देख रहे हैं कि संसद के भीतर इसके सदस्यों का व्यवहार और आचरण फौरी राजनीतिक लाभ उठाने के लालच में काफी अमर्यादित हो रहा है। सो होप सो कि जितना टाइम अभी बचा है उस पर शांतिपूर्ण तरीके से डिबेटेबल क्वेश्चंस उठाए जाएं और सरकार का उस पर जवाब भी आए। इसी नोट के साथ फिलहाल लेंगे इजाजत। आज के STRAIGHT TALK में इतना ही। फिलहाल मैं लूंगी इजाजत। नमस्कार।